omprakashrajbhar के बाद keshav prasad maurya का बड़ा दावा, अखिलेश यादव के खेमे में हलचल बढ़ी। नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Trigger Newz और मैं हूं आपके साथ Cheshta Chopra. रामचरितमानस पर विवादित बयान के बाद samajwadi party के एम एल सी swami prasad maurya लगातार चर्चा में बने हुए हैं। अब सुबह सपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने चौंकाने वाला दावा करते हुए कहा है कि कई सपा नेता के पाला बदलकर बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। इसके बाद अब keshav prasad maurya ने भी ऐसा ही दावा किया है। ओम प्रकाश राजभर ने दावा करते हुए कहा, बीजेपी में जाएंगे क्या? ये दल बदलू नेता लोग हैं, ये कभी बीएसपी में, कभी सपा में और कभी बीजेपी में रहते हैं। अभी सपा में है और फिर दांव लगाने के चक्कर में होंगे। जिस चौपाई की बात वो कह रहे हैं और आज भगवान राम याद आ रहे हैं। बीएसपी की सत्ता चार बार रही और जब सत्ता जाते देखा तो छोड़ दिया। हमें हमारे सूत्रों से पता चला कि उनसे पूछे गया कि बीजेपी का कोई नेता सपा के संपर्क में है, तब डिप्टी सीएम ने कहा पहले अखिलेश यादव अपने ही विधायक बचा लें तो अच्छा रहेगा। उन्होंने कहा सपा अब समाप्तवादी पार्टी हो गई। जब उनसे swami prasad maurya के बयान पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा उनके विवादित बयान के पीछे अखिलेश यादव का हाथ है, सपा नेता उनके कहने पर ये बयान दे रहे हैं। बता दें कि सूत्रों से हमें यह पता चला है कि keshav prasad maurya से बातचीत के दौरान अखिलेश यादव पर जमकर निशाना साधा है। इस दौरान उन्होंने यह भी दावा किया कि अगले पच्चीस सालों तक सपा सत्ता में नहीं आएगी। जबकि अगले लोकसभा चुनाव को लेकर उन्होंने कहा कि बीजेपी पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में फिर से बड़ी जीत दर्ज करेगी। हम यूपी में अस्सी में से अस्सी सीटों पर जीत दर्ज करेंगे। धन्यवाद दर्शकों, ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Trigger Newz.